दूसरे मिथ पे पहले चलते ही, ये सहाब बहुत ही बढ़िया है, टेकिंग एडवाइस प्रम मैनी टॉपर्स केन मेक यू आय आइटीन एजली, यस, बहुत ही आसान तरीका, रोहित पटेल, जानते होंगे, आईटी देली में पढ़ रहा है, जैसी छुटियों में आएगा, दोड के गए, उसके घर ले गए, बुला, रोहित बेटा, बताओ, क्या करते थे, हम तो पढ़ते ही नहीं, हम कुछ नहीं पढ़ते थे, अच्छा, बस ऐसी कभी-कभी टाइम मिला, तो दो-तीन घंटे पढ़ लेते थे, हम तो मेहनत करते ही नहीं, फिर, पता लगा, दूस टॉपर आया, वो बोला, जी, हमने क्या किया था, वो जो पिछला वाला आर्टिकल, कि इन सारे टीचर्स को जाइन करना थे, चितने भी टॉपर्स थे, सब को अपने बच्चे से मिलवा दिया, और नहीं मिलवा दिया, तो क्या किया, जो जो उसने राय दी थी, वो सारी निकले का, इसमें डाल दो, बड़ा लाइव एक्जामपल, मैंने का, मैं लाइव चीजों से ही मोटिवेशन लेता हूँ, मेरा छोटा भाई, उसकी वाइफ ने नई नई ड्राइविंग सीखी, बड़ा खुशी मिलती है, जब कोई अपने घर की कोई फीमेल तो लगता है कि आप सब हम पीछे बटेंगे चलाओ, हम सब लोग खुश हो के कार के अंदर बैठे और वो ड्राइव कर रही, पीछे से छोड़ा भाई बोला, अरे समाल के एक्सिरिंट हो जाएगा, ब्रेक ध्यान से लगा, पीछे से मैं बोला, हरे क्लत समाल के, पीछे से एक और भाई, अरे यह ध्यां से, अरे एक सिरिंट, चारों तरफ से आवाजी आने लगी, यानि ये टॉपर, वो टॉपर है, जोब एक्सपर्ट, टीवी पे तो बैटते हैं, अरे ऐसे शॉट लगाया होता, तो खहा जाता, ये तो अच्छा है आप टीवी पे हैं, बच ग कोई नहीं बूलेगा, लेटर ड्राइव, आरांग से कार चल रही थी, हमें भी आनंद आ रहा था, और उसको भी आनंद आ रहा था, और कहीं कोई समस्या लिए, परफेक्ट ड्राइविंग, लेटर ड्राइविंग, क्यों आप नहीं समझते, महिंदर सिंग धोनी बिचारा डिसीजन ले रहा है, यहां से आप परिशान है, अरे उसने ये भूमरा को फिर बॉल दे थी, अभी दूसरे ओबर में चार चौकिक खाया था, इस आपना स्टेटमेंट दिया, उसने बोला कि उससे में टीम में काफी बातचीर चल रही थी, आपने देखा होगा कैमरे पे हम सम मिलके बात कर रहे थे, बात तो सब कर रहे थे, लेकें डिसीजन मैं ही लूँगा, सब की थोड़ी मानुगा भाई, लास्ट में मैंने ही एक डिसीजन उस पे अपलाई करना है, लास्ट में मुझे ही जाके पांडिया को बोलना था, कि भाई, यौर कर मत ने इकना, आपने अगर नीज स्वेबर बढ़ाओ, प्लीज, टाइ पूंटेंट, वट आर यू दूए, जरा, रियलीजी पे आते हैं, वैसे तो हाल पिलाल, रियलीजी आपको पता चली, सिर्फ आधी लाइन पढ़ेंगे, टॉपर's advice is always good, yes, जो successful हुआ है, उसकी advice, no doubt, बेटर है, there is no problem at all, but can you apply every formula on your son or daughter, capability देखना है, उसका performance भी समझने की कोश्च करना है, कई ऐसा तो नहीं, कि आप जबरदस्ती उसके pressure दिये जा रहे हैं, और वो बच्चा उस तरीके से output नहीं ला पा रहा है, कई बार आपको नहीं बता पा रहा है, कि नहीं जी हमसे नहीं हो रहा है, फिर भी, नहीं, मम्मी पापा चाह रहे हैं, तो अब तो करके दिखाना ही पड़े, क्योंकि BSP में सब काम करते हैं, छोटी-छोटी बात यह आखी पता है, 2013 के बाद, 14, 4-5 बच्चे depression में गए, जो अच्छा कर सकते थे, 15, 5-6 बच्चे depression में गए, जो टॉप थाउजन में जेई में आ सकते थे, 16, नाम नहीं लूँगा किसी का, क्यों 14, 15 वाले किसी तरीके से मोटिवेट होके, बापस ड्रॉप करके अपने को बापस स्टीम लाइन में ले आई, 16, अगें सेम तिंग हैपन, एन अल उफ यू नो वेरी विड़ जो BSP में कात करते हैं, उनको पता है, कि कुछ बच्चे फिर से depression में गए, जबकि वो टॉप कर सकते थे इस exam, क्यों, क्योंकि आप सारे फामुले उस पे इस्तामाल कर देते हो, वो स्टॉपर की घर गए थे, उसके पिता जी ने बोला, हमने तो केबल के रेक्शन ही काट दिया थे, हमने तो नेट का केबल ही हटवा दिया, हमने तो इसको मोबाइल दिया ही नहीं, सारे एडवाइस नहीं ले सकते आप, क्या करना चाहिए, दोंट टेक एडवाइस फाम मैंनी सकता, नो, नो, I am not saying कि उनसे बात नहीं करो, I am not saying कि उनसे मत सुनो, but don't try to apply all advices जो आपको different successful people से मिल रही है, एक इंसान की advice more than sufficient होती है आपके success को achieve करने के लिए,